इन दिनों लगातार मालवा निमाड़ में प्याज और लहसुन के दामों में कमजोरी देखने को मिल रही है। इस वजह से किसान संगठनों ने भी इसके दाम कम होने पर विरोध जताया है। अभी तक तो यह मध्य प्रदेश में ही हो रहा था, लेकिन अब महाराष्ट्र की ओर से भी विरोध की मांग उठ रही है। दरअसल प्याज के कमजोर दामों की वजह से महाराष्ट्र के प्याज उत्पादक संगठनों ने विरोध जताया है, साथ ही निर्यात पर जोर देने की मांग भी की है। जानकारी के मुताबिक प्याज के सुपर क्वालिटी होने के बावजूद भी इसके दाम सिर्फ ग्यारह सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिक रहे हैं। ऐसा दूसरी बार देखने को मिला है। दरअसल इससे पहले 2018 में प्याज के दामों में सबसे ज्यादा गिरावट दर्ज की गई थी और उसके बाद आज 2022 में एक बार फिर से प्याज के दामों में कमजोरी देखने को मिल रही है। इस वजह से किसान संगठन लगातार विरोध कर रहा है। वह सही दाम नहीं मिलने पर किसान अपनी फसल के साथ साथ लहसुन प्याज को भी नदी नालों में बहा रहे हैं। कारोबारियों के मुताबिक अभी पाकिस्तान और बांग्लादेश से प्याज का निर्यात रुकना इसकी एक बड़ी वजह बन चुका है। इसी वजह से लगातार देश में लहसुन और प्याज के दाम कम हो रहे हैं। किसानों का कहना है कि प्याज की उत्पादन लागत करीब पंद्रह सौ रुपये क्विंटल है। ऐसे में उन्हें इस लागत से भी कम दाम पर प्याज बेचना पड़ रहा है। आपको बता दें कि 2019 और 2020 में सरकार ने घरेलू बाजार के दाम बढ़ने पर प्याज के निर्यात पर रोक लगा दी थी। इस वजह से बांग्लादेश की मांग रुक गई। जानकारी के मुताबिक बांग्लादेश भारत से बड़े तौर पर प्याज आयात करता था, लेकिन ये बंद होने पर लगातार दामों में गिरावट देखने को मिल रही है। ऐसे में किसान संगठनों का कहना है कि एक बार फिर से प्याज के निर्यात पर सरकार को विचार करना चाहिए। Bureau report, market times TV.